भारी बारिश और उमस से भरी गर्मी में आमरण अनशन पर बैठे किसानों के साथ महिला और बच्चों ने भागीदारी सुनिश्चित करते हुए कहा कि जब तक बिजली समस्या का स्थायी समाधान नहीं हो जाता, तब तक आमरण अनशन जारी रहेगा। बिजली कटौती से नाराज किसानों के साथ महिलाओं ने भी आंदोलन में शामिल होकर जमकर भाजपा सरकार और बिजली अधिकारियों को खरी खोटी सुनाई। पिछले पाँच दिन से शुरू हुआ अनशन में अब व्यापक रूप धारण कर लिया है। अनशन में किसानों के साथ महिलाओं और छोटे छोटे बच्चों ने भी अपनी भागीदारी करते हुए शासन प्रशासन से शीघ्र ही बिजली कटौती बंद करके नए विद्युत सब स्टेशन बनाने की मांग की है। दतिया जिले के ग्राम पंचायत सालोन में बिजली कटौती को लेकर आंदोलित किसानों ने आमरण अनशन शुरू कर दिया है। किसानों के आमरण अनशन आंदोलन की जानकारी लगते ही दतिया कलेक्टर संदीप कुमार माकिन सुबह साढ़े सात बजे ग्राम पंचायत सालोन पहुंचे और आंदोलन कर रहे किसानों, महिलाओं और स्कूली छात्र छात्राओं को समझाइश दी कि प्रशासन शीघ्र ही बिजली समस्या का समाधान करके किसानों को पर्याप्त मात्रा में बिजली दी जाएगी और किसानों को बिजली कटौती से परेशान नहीं होना पड़ेगा। लेकिन आंदोलित किसानों ने कलेक्टर संदीप माकिन की बात नहीं सुनी और विद्युत सब स्टेशन बनाए जाने तक आंदोलन जारी रखने का निर्णय लिया। बिजली कटौती की समस्या को लेकर किया जा रहा आमरण अनशन आंदोलन में किसानों, महिलाओं और स्कूली छात्र छात्राएं भारी बारिश होने पर अनशन पर स्थल पर बैठे रहे। आंदोलन का समर्थन करते हुए सभी दुकानदारों ने अपनी दुकानें बंद रखी और आंदोलन का समर्थन भी किया। दतिया से शिव रमन सिंह राठौर की रिपोर्ट।